Hi everyone, welcome back to my channel. मैं हूँ शाहीन सैयद। मेरे चैनल पर आप सभी का स्वागत है। तो यहाँ पर मैं फिर से ये एक नई रेसिपी लेके आई हूँ। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
आज हम मेथी वाला बेसन बनाएंगे। तो इसमें कढ़ाई में डाल दिया मैंने तेल। इस, इसको तेल को गर्म होने देंगे। इसमें डाल देंगे एक चम्मच राई दाना, एक चम्मच जीरा। इसमें डाल देंगे स्प्रिंग ऑनियन, हरी प्याज। अब डाल देंगे टमाटर, मिर्ची। इसे भून लेंगे, अच्छी तरह मिक्स कर देंगे। अब इसमें डाल देंगे नमक, हल्दी टेस्ट के अकॉर्डिंग। यहाँ पर देखिए डाल दी है मैंने। अब इसको भून लेंगे। इसमें डाल देंगे मेथी, एक कटोरी के करीब है ये। आप इसे थोड़ा ज़्यादा डाल सकते हैं, इसे ज़्यादा मत डालना, मतलब इसे थोड़ी ज़्यादा डाले तो भी चलता है, पर बहुत ज़्यादा डालने से बेसन अच्छा नहीं लगता है, कड़वा लगता है। तो यहाँ पर मेथी का मोचा ख़त्म होते तक हम इसे भून लेंगे। इसका सारा मोचा ख़त्म होते तक भूनना है, जिससे कि इसका कड़वापन निकल जाए। तो यहाँ पर देखिए अब मोचा ख़त्म हो चुका है मेथी का और सारे मसाले भून चुके थे। इसमें डाल देंगे एक कटोरी के करीब बेसन। आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए सभी चीज़ों को अच्छे से भून लेंगे। यहाँ पर देखिए सभी चीज़ें अच्छे से भून ली है मैंने। अब इसमें डाल देंगे पानी, मतलब पकने के हिसाब से उसके आपको जितना बेसन चाहिए उतना बेसन के हिसाब से, जितना पतला या गाढ़ा करना है उस हिसाब से हम पानी डाल देंगे और इसके पूरे लम्स निकाल लेंगे। यहाँ पर देखिए पूरे लम्स इसके निकल चुके हैं। तो इसे पाँच से सात मिनट तक पकाएंगे, बेसन का कच्चापन निकले तक। तो यहाँ पर देखिए बेसन हमारा हमने पकने के लिए छोड़ दिया है। तो यहाँ पर बेसन रेडी हो चुका है, बहुत ही बढ़िया है, गाढ़ा गाढ़ा सा हो चुका है। आप इसे पतला भी कर सकते हैं। इसमें डाल देंगे हरा धनिया। यहाँ पर बेसन हमारा रेडी हो चुका है। इसे रोटी के साथ में, चपाती के साथ में, भाकर के साथ में, चावल के साथ में खा सकते हैं। बहुत ही बढ़िया रेसिपी है। आप इसको रोटगा के साथ में भी खा सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए बहुत बढ़िया रेसिपी है, इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम।